दिल्ली की मुख मंत्री का बड़ा एलान फिर से लोगडाउन लगाया जाएगा जो कि आपको मालूमे कल पांच बजे सुबह लोगडाउन दिल्ली में खतम हो रहा था फिर से अर्बिंद के जिरिवाल ने एक हफ्ता के लोगडाउन ब्राद यानि कि अगला समौण पांच ब यह खतम हो रहा था जिस तरह से तेजी से केसे बड़रे था दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लोगडाउन लगा बहुत ज़रूरी हो गया था आ además यह एक तरह से आखरी हथियार एक और न संदील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़रे थे यह आखरी अधियार इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी करोना का कहर जारी है और करोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश कि सबका मत यही है कि लॉकडाउन को भी और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉकडाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं यह लगबग 36-37% तक पहुंच गई है आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नही हो कहीं पर लेकिन 36-37% तक संक्रमन दर पहुंच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 39 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कह रहा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन यह अभी तथ्य हैं अभी और कुछ दिन देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और एलोट किया केंद्र सरकार ने 490 टन अब दि पूरी अलॉट्मेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है, इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुंची है, तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महमारी में, उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुंच रही है, जो ऑक्सीजन की कमी है, दिल्ली के अंदर ऑक्स आनी है, यह बहुत बड़ा कारण है, जो ऑक्सीजन की कमी जगे जगे अस्पतालों में महसूस हो रही है, लेकिन हमारे ओफिसर्स, हमारे सभी मंत्रीगन, हमेरे सभी लोग रात-रात भर पिछले कुछ दिनों में, अगर हमारे एपके गुरू चैनल को सस्क्राइब नहीं क झाल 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 झाल।